आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन बिर्यानी, जिसके लिए हमें चाहिए तीन चोटे टमाटर कटे हुए, एक कब दही, साथ बेबी पोटेटोस, मैंने हल्दी और नमक डाल के फ्राइ कर लिया है, और आठ टी स्पून अदर कलसन पेस्ट, वन थर्ट कब हराधनिया और पुद इसमें हैं दो टी स्पून धनिया पाउडर, दो टी स्पून लाल मीची पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून गरा मसाला पाउडर और नमक, देखिए मैंने आलू तलेवे तेल में इसका बिरिस्ता बना दिया है प्यास का, अभी ये प्यास बिल्कुल गोल इसमें मैं अद्रक्रसन पेज्ट भी डाल रही हूँ, ये सारे सूखे मसाले, आदा कब पानी भी डालोंगे, आदा कब पानी भी डाल दिया है अब मैं इसमें दही भी डाल दूँगी, हरा धन्या पुदीना भी डाल दूँगी, और इस मसाले को अच्छे से भून लूँगी मैंने इसमें दो लिटर पानी ले लिया है, अब मैं या सॉन कर दूँगी, इसमें मैं डालूँगी नमक देखिए मैं अब इसमें दो तेस पत्ता डाल दूँगी, दो बड़ी इलाइची, काली मिर्च, एक स्टार एनिस, एक तुकड़ा दाल चीनी, इसमें मैं वन थर्ट टीस्पून शाजीरा, वन थर्ट टीस्पून जीरा ये भी डाल रही है, देखिए तुड़ा मसाला बुन चुका है, अब मैं इसमें चिकन भी डाल दोगी, उसको अच्छी तरह हिला कर, सीम पर रख देना इसे, देखिए इसमें उबाल आ चुका है, अब मैं इसमें अपने भीगोय हुए बासमती चावल डाल कर, पकाऊंगी, बिर्यानी के लिए चावल बिल्कुल तयार है, यह पूरे तरह से नहीं, लेकिन आदे पक चुके हैं, आदे नहीं, पॉने पक चुके हैं, अब मैं इसको निथार लोंगी, अब मैं इसमें जो आलो फ्राइ किये वे थे, वह डाल दोगी, और उसको ढखकन ढखकर वापस स्विम पर रख दोंगी, पकने के लिए, मैं भी खोल रही हूं, यह बिल्कुल रेडी है, अब मैं इसके लेयर बनाओंगी, देखिए मैं इसमें थोड़ा चावल रखे है, अब उसमें मैं मसाला डालूंगी, हाफ मसाला इसमें मैं डाल देना है, अब हाफ चावल इसमें डाल देना है, यह चावल उबालते टाइंग, नमक थोड़ा जादा डाल कर उबालना है, और हमको लास्ट में चावल ड्रेन करना है, ड्रेन करने की वज़े से इसमें नमक थोड़ा जादा डालना पड़ता है, आदे चावल मैंने इसमें प्रेड कर दिये हैं, अब आदा जो मसाला बचा है, वो भी मैं इसमें प्रेड कर दोंगी इस पर, देखिए मैंने इस पर बचा हुआ मसाला चिकन स्प्रेड कर दिया है, अभी बाकी का जो हमारा चावल बचा है मैं इस पर पूरे स्प्रेड कर दूंगी, देखिए मैंने चावल भी स्प्रेड कर दिया इस पर, और दो टेबल स्पून इस पर गी डाल कर, दो टेबल स्पून गी डाल दिया भी, अब मैं इस पर यह ग्रीन कलर, जो मैंने पानी में भीगोकर रखा है, और दूसरा रेड कलर, और औरेंज रेड कलर, अब मैं इसको सिम पर, दस मिनिट पंदा मिनिट तक के लिए रख दूंगी, जब तक इसको भाप नहीं आ जाती, यह मैं अभी धक्कन खोनने जा रही हूँ, देखिए भाप आ चुकी है, अब यह रेडी है, देखिए चिकन बिरियानी रेडी है, अगर मेरी वीडियो आपको पसन आती है, तो आप इसे लाइक करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब क और मेरी धक्राइब पड आती है, अप 얼굴ते रेडी है, अबदेखिए बिरिया।